हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Saurav Classes फॉर हिस्ट्री। आज मैं B.A Sem-5 के स्टूडेंट के लिए उनके पेपर Cc-12 से एक महत्वपूर्ण प्रश्न मुगल्स Monetrary System अर्थात मुगलकालीन मुद्रा व्यवस्था लेकर उपस्थित हुआ हूं। तो चलिए बिना समय गंवाए हम इस विषय को शुरू करते हैं। मुगलकालीन मुद्रा व्यवस्था। भारत में सर्वप्रथम छठी शताब्दी ईसा पूर्व सोनों की नोटों का प्रयोग मुद्राओं के रूप में प्रारंभ हुआ, किंतु सिक्कों का वास्तविक प्रचलन दूसरी सदी ईसा पूर्व में हुआ। गुप्त काल में बहुत ही सुंदर और अच्छे सिक्कों का प्रचलन था। गुप्त साम्राज्य के पतन के पश्चात भारतीय राजवंशों ने अलग-अलग सिक्के चलाए, किंतु वे बहुत अच्छे नहीं थे। तुर्की शासन की स्थापना के पूर्व दिल्ली के आसपास के प्रदेशों में दम नाम के सिक्के प्रचलित थे। छोटे मूल्य, छोटे-छोटे मूल्य के सिक्कों पर एक तरफ लक्ष्मी का चित्र अंकित था और दूसरी तरफ शासक का नाम लिखा रहता था। दिल्ली सल्तनत काल में तनका और जीतल के नाम से सोने, चांदी और तांबे के सिक्के प्रचलित थे। मोहम्मद गौरी के सिक्कों पर टकसाल का नाम नहीं होता था, लेकिन उन पर देवनागरी लिपि में उसका नाम अंकित होता था। इल्तुतमिश ने सोने और चांदी के सिक्के चलाए, जिसमें चांदी का तनका महत्वपूर्ण है। इसमें खलीफा का नाम और सुल्तान का नाम और उसकी उपाधियां अंकित रहती थीं। बलबन ने अलग-अलग टकसालें स्थापित की। अलाउद्दीन खिलजी ने चौकोर सिक्के चलाए और उसमें आवश्यक सुधार किए। मोहम्मद बिन तुगलक ने तांबे के सिक्के चलाए। यह प्रयोग पूर्णतः असफल रहा और राज्य को इससे बड़ी हानि हुई। लोदी सुल्तानों के काल में भी चांदी की कमी थी, इस कारण उन्होंने चांदी और तांबे के मिश्रित सिक्के चलाए। इब्राहिम लोदी ने मिलावटदार आधे और चौथाई के तनका चलाए। मोहम्मद तुगलक के पश्चात तनखा की कीमत गिरती जा रही थी। मुगल साम्राज्य की स्थापना के समय भारत में सिक्कों का प्रचलन तो था, किंतु कला तथा मूल्य की दृष्टि से उसमें गिरावट आ गई थी। अब हम एक एक करके शासकों के, मुगल शासकों के सिक्कों को देखेंगे। तो बाबर और हुमायूं के सिक्के कैसे थे? शाहरुख पंद्रहवीं शताब्दी के प्रारंभ में तैमूरी वंश का सबसे प्रसिद्ध सिक्का शासक हुआ। उसका नाम शा, उसने शाहरुख नाम से एक सिक्का चलाया जो मध्य एशिया और ईरान में प्रचलित था। इसी के आधार पर बाबर ने काबुल से चांदी का शाहरुख नाम का एक सिक्का चलाया। कांधार में उसने बाबरी नाम का सिक्का चलाया। पंद्रह सौ उनतीस में उसने आगरा के टकसाल से चांदी और तांबे के सिक्के चलाए। बाबर के चांदी के सिक्कों पर सीधी तरफ कलमा और चारों खलीफाओं का नाम और दूसरी तरफ बाबर की उपाधि अल सुल्तान अल आजम व अल खाकान अल मुकर्रम जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर बादशाह गाजी अंकित था। हुमायूं के सिक्के बाबर के सिक्के के समान थे। उसके सिक्कों पर बाबर की सभी उपाधियां अंकित थी। केवल मोहम्मद बाबर बादशाह गाजी के स्थान पर मोहम्मद हुमायूं बादशाह गाजी अंकित था।
दूसरी बार 1555 में गद्दी पर बैठने के समय शेरशाह द्वारा प्रचलित सिक्कों का प्रसारण था। हुमायूं ने शेरशाह की मुद्रा प्रणाली को ही अपना लिया। शेरशाह ने मिली जुली धातुओं के सिक्कों के स्थान पर केवल शुद्ध धातु के सिक्के प्रचलित किए। उसने शुद्ध चांदी के करीब 180 दाने अर्थात ग्रेन का सिक्का चलाया, जो रुपया कहलाता था। उसने तांबे के सिक्के भी चलाए, जिसे पैसा कहा जाता था। उसने रुपये के आधे, चौथाई, आठवें और सोलहवें भाग के भी सिक्के चलाए। शेरशाह ने सोने के भी सिक्के चलाए, लेकिन उनकी संख्या बहुत कम है। अब हम देखते हैं अकबरकालीन सिक्कों को। मुगल सिक्कों के विकास में अकबर का महत्वपूर्ण योगदान रहा। अपने सिक्कों, अपने शासन के प्रारंभ में उसने सूरी सिक्कों के आधार पर सोने, चांदी और तांबे के सिक्के चलाए। सिक्कों को कलात्मक रूप देने के लिए 1577 में मुजफ्फर खां, टोडरमल और शाह मंसूर से विचार विमर्श कर सुप्रसिद्ध चित्रकार ख्वाजा अब्दुल समद को टकसाल का निदेशक नियुक्त किया और फतेहपुर सिकरी की टकसाल को उसके नियंत्रण में रख दिया। इसके अतिरिक्त टकसाल के समुचित प्रबंध के लिए दरबार के वित्त विशेषज्ञों को इससे संबंधित कर दिया गया। इस तरह मुजफ्फर खां को लाहौर की टकसाल, टोडरमल को बंगाल की टकसाल और ख्वाजा शाह मंसूर को जौनपुर की टकसाल का नियंत्रण का उत्तरदायित्व दिया गया। अकबर के काल में सोने, चांदी और तांबे के सिक्कों का प्रचलन था। शासन के प्रारंभ में उसने मोहर के नाम का एक सिक्का चला, जिसका वजन एक सौ अड़सठ से 170 ग्रेन था। टकसाल सुधार के पश्चात तरह तरह के सिक्के चलाए गए। आईन अकबरी में अकबर द्वारा चलाए गए 26 सोने, 9 चांदी, 4 तांबे के सिक्कों का उल्लेख है। दुर्भाग्यवश इनमें से कई सिक्के अभी तक प्राप्त नहीं हो पाए हैं। सोने के सिक्कों को सहनशाह, रहस, आत्मा, बिसात, चुगुल, लाले जलाली महत्वपूर्ण है। अकबर ने रुपया नाम से चांदी का सिक्का चलाया, जिसका वजन ग्यारह, साढ़े ग्यारह माशा अर्थात 178 ग्रेन था। इसके अतिरिक्त जलाला, दरब, बर्ण, पंडाऊ, अष्टा, दश, काला, सूकी नाम के सिक्के भी चलाए। अकबर के तांबे का सिक्का दाम कहलाता था। दाम रुपए का चालीसवें भाग के बराबर था। तांबे के सिक्के को अधेला, आधा दाम, पावला, दा, दमड़ी नाम से भी सिक्के चलाए। दाम को 25 भाग में बांटा जाता था, जिसे जीतल कहा जाता था। इसका प्रयोग हिसाब किताब में भी होता था, लेकिन सिक्के के रूप में इसका अस्तित्व नहीं था। अकबर कालीन सिक्के चौकोर और गोलाकार है। प्रारंभ में उसने सिक्कों पर अकबर का नाम, उसकी उपाधियां, टकसाल का नाम और साम्राज्य अक्षय रहे, इस तरह की दुआ मुद्रित थी। बाद में उसके सिक्कों पर अल्लाहू अकबर, जल्ले जलालहू अंकित कराया गया। अकबर के शासनकाल के चालीसवें वर्ष कुछ श्रेणी के सिक्कों पर पद्मात्मक आख्यान अंकित कराया, जो किन्हीं कारणों से बंद कर दिया गया। कुछ दिनों के पश्चात उन्हें पुनः चालू किया गया।
अकबर ने असीरगढ़ के दुर्ग की विजय के स्मरण हेतु एक सोने का सिक्का चलाया, जिसके एक तरफ बाज, दूसरी तरफ टकसाल का नाम तथा ढालने की तिथि अंकित कराई। कदाचित इस अवसर पर कुछ चांदी के सिक्के भी चलाए गए, जिसमें अकबर एक बाज के साथ घोड़े पर चढ़ा हुआ दिखाया गया है। उसके शासन के पचासवें वर्ष कुछ सिक्के चलाए गए, जिस पर राम और सीता की मूर्ति और नागरी लिपि में राम सिया लिखा हुआ है। आगरे से एक अन्य सिक्का चलाया गया, जिसकी तरफ एक तरफ बतख अंकित है। उपरोक्त वर्णन से स्पष्ट होता है कि अकबर के सिक्कों के प्रचलन में भी महान परिवर्तन कर दिया। सिक्कों की मिलावट तथा घिसे पिटे सिक्कों का प्रचलन रोकने के लिए पंद्रह सौ चौरानवे में उससे संबंधित अधिकारियों का सम्मेलन किया गया, जिसके पश्चात आवश्यक नियम चालू किए गए। सोने के सिक्के प्रारंभ में साम्राज्य के कई भागों में ढाले जाते थे, किंतु बाद के चार स्थानों तक सीमित कर दिया गया था। यह स्थान फतेहपुर सिकरी, राजमहल, अहमदाबाद और काबुल है। इसी प्रकार चांदी के सिक्के के चौदह स्थानों पर ढाले जाते थे। मुगलकालीन सिक्के पीट पीट कर बनाए जाते थे। इसमें जाली सिक्के बनाना सरल था। इसके लिए अकबर ने कड़े नियम बनाने पड़े। टकसाल के प्रमुख अधिकारी दरोगा और सराफ थे। सराफ का उत्तरदायित्व था कि वह शुद्ध सिक्के शुद्ध धातु के हो, उसमें मिलावट ना हो। अकबर के सिक्के शुद्धता और कलात्मक दृष्टि से प्रशंसनीय है। अबुल फजल लिखता है, अब सिक्के राज्यकोष के आभूषण बन गए थे और लोग उन्हें बहुत पसंद करते थे। डॉक्टर विंसेंट स्मिथ लिखते हैं कि मुगल सिक्के तुलना में समकालीन सामग्री एलिजाबेथ अथवा समकालीन यूरोपीय सम्राटों के सिक्कों के कुल मिलाकर कहीं अधिक श्रेष्ठ ठहरते हैं। ऐसा प्रतीत होता है कि अकबर और उसके उत्तराधिकारी इन सिक्कों की शुद्धता अथवा वजन को कम कर उसमें मिलावट करने की लालच से सदैव दूर रहे। अकबर के कई सिक्कों में तो माना जाता है कि खरा सोना ही सोना है। अब हम जहांगीर कालीन सिक्कों को देखेंगे। जहांगीर के काल के सिक्के भी अकबर कालीन सिक्कों के आधार पर हैं। उसने निसार नाम का एक सिक्का चलाया जो उत्तराधिकारियों के काल में भी प्रचलित रहा। इसके अतिरिक्त उसने नर अफशा तथा खैर काबुल नाम से नए सिक्के चलाए। राज्यारोहण के पश्चात जहांगीर की आज्ञा से सोने और चांदी के सिक्कों का वजन 20 प्रतिशत बढ़ा दिया गया, अर्थात सोने के सिक्के 202 ग्रेन और चांदी के सिक्के 212 ग्रेन के बनाए गए। शासन के चौथे वर्ष उसका वजन 5 प्रतिशत पुनः बढ़ा दिया गया और इस तरह सोना 212 ग्रेन और चांदी 222 ग्रेन के सिक्के चलाए गए। शासन के छठे वर्ष इस प्रतिरोध पर ये सिक्के बहुत वजनी थे। उसने पुनः अकबरकालीन तौल के सिक्के प्रचलित कराए। जहांगीर ने भी अपने सिक्कों को पर पदात्मक आख्यान अंकित कराए। राजारोहण के पश्चात एक सोने की मुहर चलाई गई जिस पर अकबर की तस्वीर अंकित थी। कुछ सिक्कों पर जहांगीर ने अपनी तस्वीर अंकित कराई और उन्हें कृपा पात्रों को दिया। उसके कुछ सिक्कों पर उसकी अर्ध प्रतिमा का पार्श्व चित्र एक हाथ बालकनी पर रखे हुए अंकित है। कुछ सिक्कों पर हाथ में फूल का प्याला लिखा लिए हुए एक तस्वीर अंकित है।
अब हम देखेंगे शाहजहां और औरंगज़ेब कालीन सिक्कों को। शाहजहां के सिक्कों पर भी पद्यात्मक आख्यान अंकित है। औरंगज़ेब के राज्यारोहण के पश्चात सिक्कों पर कलमा अंकित करने की प्रथा को बंद कर दिया गया और इसके बाद मुगल सिक्कों पर कलमा अंकित नहीं हुआ। उसके सिक्कों पर उसका नाम और उपाधि इस प्रकार अंकित है: अबू अल जफर मोहिउद्दीन मोहम्मद बहादुर शाह आलमगीर औरंगज़ेब बादशाह शाह बादशाह गाजी। उसके बाद के सिक्कों पर मीर अब्दुल बाकी शहबाई द्वारा रचित एक पद अंकित कराया गया। टकसाल। मुगल काल में सिक्कों की ढलाई स्वतंत्र ढलाई के सिद्धांत पर आधारित थी। सोने के सिक्के शुद्ध सोने के थे। चांदी के सिक्के में चार प्रतिशत से अधिक की मिलावट नहीं होती थी। कोई भी व्यक्ति शुद्ध सोना या चांदी ले जाकर राजसी टकसाल से सिक्के ढलवा सकता था। अधिक प्रयोग के बाद सिक्कों का वजन कम हो जा, हो जाता था। सोने, चांदी और अन्य धातुओं के विनिमय का भाव बाजार के द्वारा नियंत्रित रहता था। शासन का इसमें हस्तक्षेप नहीं था। मुगल कालीन मुगल काल के टकसाल देश के भिन्न भिन्न भागों में फैले हुए थे। प्रमुख टकसाल आगरा, फतेहपुर सिकरी, राजमहल अर्थात बंगाल, अहमदाबाद, काबुल, इलाहाबाद, दिल्ली, पटना, लाहौर, मुल्तान और कश्मीर में थी। अठारहवीं शताब्दी में नए राज्यों का उदय हुआ, किंतु मुगल सम्राट के नाम पर सिक्के ढलते रहे। मुगल और गैर मुगल टकसालों में इसकी संख्या इस काल से में दो से कम नहीं थी। सिक्कों का विनिमय मूल्य को देखें। सोने के सबसे प्रचलित सिक्का मोहर था। आईने अकबरी के अनुसार एक मोहर नौ रुपए के बराबर था। हॉकिंस लिखता है कि एक अशरफी दस रुपए के बराबर थी। 1614 में उसका मूल्य दस दशमलव सात रुपये के बराबर था। 1626 में एक मोहर में चौदह रुपये प्राप्त हो सकते थे। सोलह में औरंगाबाद में एक मोहर सोलह दो बटा पाँच रुपये के बराबर था। सोलह सौ छिहत्तर में इसका भाव गिरकर बारह रुपये, बारह और ग्यारह रुपये के बराबर हो गया। सोलह सौ पंचानवे में एक मोहर तेरह एक बटा चार रुपये के बराबर था। एक दाम का वजन एक तोला आठ माशा और सात सुर्ख अर्थात तीन सौ तेईस ग्रेन था। तांबे का मूल्य घटता बढ़ता रहता था और उसके उसी आधार पर दाम और रुपए का मूल्य भी नियंत्रित होता था। अकबर के राज्य के प्रारंभ में पैंतीस और फिर अड़तीस दाम के <coughs> सॉरी हाथ बालकनी पे रख अड़तीस दाम के का रुपया परिवर्तित होता था। बाद में चालीस दाम का एक रुपया होने लगा और जिस समय आईने अकबरी लिखी गई उस समय चालीस दाम का एक रुपया था। अबुल फजल लिखता है कि यद्यपि एक रुपये में चालीस दाम का बाजार भाव घटता बढ़ता रहता था, किंतु वेतन देने में <coughs> एक रुपया चालीस दाम के बराबर माना जाता था। जहांगीर के काल में तांबे का मूल्य अधिक परिवर्तित नहीं हुआ, इस कारण लगभग 40 दाम एक रुपये के बराबर था। दूरवर्ती प्रदेशों में चांदी की उपलब्धि के हिसाब से इससे परिवर्तन होता रहता था। 1636 में गुजरात में 26 या 27 दाम का एक रुपया था। आगरे में जनवरी 1627 में 25 दाम का एक रुपया, 1640 में राजमहल बंगाल में 28 दाम का एक रुपया, सोलह में आलमगिरी रुपये का मूल्य औरंगाबाद में लगभग 15 दाम था। इस तरह दाम का मूल्य बदलता रहता था। इस प्रकार से हमारा यह जो विषय है यहाँ समाप्त होता है। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।